है यह आए यह तो अब वह व्रेंड विल्स वोगम बाग तो शेंडिजाल स्किल्स आज कम पापिक में देखिएंगे कंप्यूटर अर्टियटेकचर एंड अस्मिल लेंगेज के प्रिवीज को सब्सक्राइब शबुआ रखा वा अब अब नहीं बता दो पहले यह जो भी को स से हमारे प्रिविए से रखोस्ट पेपर में अप्रोड करता हूँ क्योंकि आप सबी को आईए मिल जागा किस थैप पर को सना मारे आने वाले हैं और पुछे जाएंगे हमारे को संब कोई यासि का रॉच्प पहला को सना मारे स्क्रिन पे दिख़ए हुआ थाहिक फिर फेज चनल यूजद को ठॉरे चर्न जाता है रहा इंपना पर संब इक को मांसे त्थी जाते हैं यूज़ फेजे पर प्रिचोट हाँ दाने एकन टूर्स टैयल जाता है थाए हम से पेज्ट code execute cycle भी बोलते हैं इस the cycle which the central processing unit or cpu follows वो cycle जो से central processing also if you follow us करता है okay in order to process the instructions it is composed of three main stages phases these are देखिए आपको तीन फेजसे बताने थे से कि अड़र थी मेजर फेजस तो इसके तीन फेजसे हैं जो कि stage है the phase stage, record stage and execute stage तो मैं इसके explain क्या हूं तही आप देख लिए जिए आप okay guys और तीसरा जो कि हमारा execute stage यह भी हमारा solution आपके screen पर दिख़ए अचले बड़ते हैं अपने question number second की तरफ जो कि हमारा write a note on register यह question काफी repeated है हमारा 2019-2021 में यह question काफी पुछे गया है यह question का अच्छे से समझ कर जाएगा और लिख कर रही है ओके तो जैसे कि दिखाएगा स्क्रीन पर आपको याँ यहां जानपल में आपको दिख़ए आपके अपने में आरी कि यहां पर इंडिलुथ to do not memory address register यह मेर होता हमारा इसको यूष किया घ्रम लो गिनोट किया सता है डाहीं में अडिश्टर से ऑट है तो दिमय का मतलब क्या होता है सिक वाट वाट दू रूसेंड पाइण भाइण भाइण व्था दूर पूचा गया को सब्सक्राइब पर दूर्ड है यह पुछा गया ओस्टर नमर पे अधन डूरुट में डूरुट में इसस इस में अनुट प्रॉंट रॉंटर श्रांग ग प्रफिए और शिर्विज थे गडिया टाप रख खर टेम से मुटरें आ इसे पोफ तेया है और भी सरे सब इंड याफ को श्रीन वाप को स्क्तिम जिए वाव ट्रीयागार डियारम हमारे अवाज फोट गितरम परते हम अवाटि एशूरनस डेटाट आट इसे वही हम आए आ करिदेए कि एक सुल्छी है नहीं हमाथ इंक बाव्य कोटिएस आते हैं है है गातते हैं वहलो सब्सक्राइए हो। तो जी इघ्टाइए को हमक्नेट the asynchronous way of data transfer can be achieved by two methods ये दोस तरिका से अचिवड किया जाते हैं one way is by means of strobe pulse which is supplied by one of the unit to another unit when transfer has to occur this method is known as a strobe control एक होता है strobe control से और दूसरा method होता हमारा another method is commonly used is to a company each data item being transferred with a control signal that indicates presence of data in the bus this is known as hand shaking by okay तो देखिया है question no.5 है हमारा distinguish between fixed point and floating point representation आपको इससे कहा है एंसर दिखला होगा solution आपको screen पर तो यह आप देखली जाशे से रीड कर लिजेगा और समझ जेगा इसलिए बड़ते हमें section B के तरफ जो कि हमारा सबसे पहला question पूछा गया है differentiate between RISC and CISC जैसे मैं आपको answer लिखके दिखाए हूँ वैसे आप अगर लिखते है exam में ता आपको examiner काफी अच्छा मार्स देता है तो आपको इस इस कोसिस करें लिखने का exam में करते हैं और answer marking करते हैं उसको अच्छे से देखके करिया काफी होते हैं जो कि कुछ दूसरे का answer लिखके आ जाते हैं वैसे examiner अच्छे से में समझपाता है और काड़े दे-आ्प को के डिफरेंटियेट किया गया है और ये सिंड चिय को और शीडिक मतलब क्या और बैंबरी के मश्रब इंस्ट्रक्शन रिफर्स टु दिखाए हो आप उसके तो याद कर साथ दस याद कर लेजा दस समझ क्या और एक्साम में अपने लिखी जाए हो कि तो पोसमा 6 का बी नमर जो कि हमाना आ होस खुवेस जा कप कुझी ऑस्ती आ हाडवाइर कंट्रोल एंड माइक्रोग्राम हें, और हम डिवसरे heard क्ट्रोल में प्रोन में अपको różne आपको पटो के सक्टेश्का आपना हुआ and SCP passed आपको hardware control units generate control signals needed for the processing using logic circuits okay my problem kao the micro program control unit generates the control signal with the help of micro instruction stored in the control memory okay all the solution is key ok here difference is a muna person number seven keep the author of key m.dot draw draw and explain a four bit arithmetic circuit which can perform the following dookie following kakya mama add add with carry subtract with borrow subtract transfer of a increment the MR स्क्रीन पर और दिर्खते हैं यह हमारा डियाग्राम यह देख लिए अच्छे से कुस्ट नमर 8 की तरह बड़ते हैं जो कि हमारा राइट एंसेम्ली लाइंगिज प्रोग्राम टू एब एड एन नमबर वेर दिनमबर और स्टूर इन एन कंजिक्यूटिव लोकेशन नम नम प्लस वन नम प्लस एन मैनस वन एन टुस्टूर देख लिए अपना सक्षन की तरफ जो कि है सक्षन सी तो पुस्ट नमर 9 जो कि 9 का ए हमारा पुछा गया तो परफॉर्म दा सब्ट्रेक्शन अब फॉल्विंग अंसाइं डेसिमल नमर भाए टेकिं टेंस कंप्लिब्म्न आफ तरेगी यहां पर टास मह नमर दिया हुआ है को देखिए अचय से हमनों पहला नमर को ए और दुस्टामर को भी माली हम लोगा टेंस कंप्लिम्न आफ बी नमर का कंप्लिम्न करेंगे तो फाइं टेंस कॉम्पिलिमेंट भी एड़ नाइन कोंपिलिमेंट ओके अब डेट नमबर देर्फोर नाइन प्रमारा एड़ करने के बाद फ़र देखे क्या किया है नाव भी एड़ देस्टेंस कॉम्पिलिमेंट अफ बीट फिर बीट को एम एड कर दिंगे तो अमारा ये रफ्ट मॉस्ट भीट अब अब डिजर्ट कारी और इस इग्नोर सो दरांश इस इक्स टू जी रोलन है अगे मरा पूसनम पीडिया पूसनम नहीं का बी नेख ले जा यूज अफ मैक्रोज का सल्योशन आपको प्रवाइब कर दो काफी यहालफू जागा आपके लिए तो बने रही हमारे वीडियो को साथ यहां तर वीडियो के खिले काफी सुक्रिया चलिए बटते आपने को स्थेंगे प्लोग डियग्राम और यह है सुल्योशन हमारे त्हु से सुलीसंस है देख ली जहाँ अच्छे से कूस्प नमबर जोकी हमारा यह समद्र है इसका कांफी अच्छे समको एक्सप्रेंट करते लिखना और यह काफी ज्यादे मांक्स में बश्याटे है छोड़ी से बश्टार द इसक्ते हैं व्स नमबर इलावन स्ट्योवा is a difference between a direct and indirect address instruction how many difference to memory are needed for each type of instruction to bring an operator into a processor register तो यह काफी कोशन रिपीटेड है हमारा इसे बच्छे से देख लेजिएगा और देख लेजिए 7 हमारे हम और जो दो कोशन बस्ते मैं आपको पीडिएफ में प्रवाइड कर दूँगा तो थैंक यू फॉर वाचिंग्स मिलते हैं लवल वीडियो में है